हेलो एब्रियोन बेल्कम टू इस्पेसल स्टेडी विद्राम में आपका बहुत बहुत स्वागत है ब्रिक ब्रेकिंग अपडेट है दोस्तो जो एर फोर्स स्कूल की तरफ से पर्ममेंट वैकेंसी आती है फाइनली उसका भी आज नोटिफकेशन रिलीज किया गया था दोस् साथ में स्लेवस क्या रहेगा इसके लिए कभ इनका एक्जाम कंड़क्ट करवाया जाएगा उससे जोड़ी साइले टेस्ट अप्डेट पाने के लिए दोस्तों आप वीडियो को सुरू से लेकर स्टार्टिंग से लेकर एंडिंग तक जरू से जरू देखेगा तो बेकें देखें जो सेली दी जाएगी 35,000 बेकेंसी केंसा दी जाएगी इनके लावा जो मेंडेटरी क्वालीपकेशन आपके पास होनी चाहिए देखें लें आप मास्टर डिग्री मैथमेटिक्स की हो 50 पेशन अंकों साथ इनके लावा बैचलर की डिग्री हो इस जो आपकी होनी चाहिए इनके लावा बुमेंड कंडिडेट एंड फिचकली चैलेंज कंडिडेट गिवें एज रिलेक्सेशन भी दिया जाएगा पांच साल कंग को छूट दी जाएगी इनके अलावा बात करें तो आपके पास इंगली सिंदी का ग्यान होना अनिबार होना चाहिए एंड सिटेट एस्टेट कॉलिफाई कंडिडेट बिल भी एडिशनल बेटेज यदि आपने सिटेट एस्टेट किया है तो उसका बेटेज अलग से आपको दिया जाएगा नेक्स जो बेकेंसी जारी की गई दोफ्तों पीजिटी फिजिक्स के लिए जारी की गई है मास्टर प्रिकियों और आपकी उम्र जो है 21-50 के बीच में होनी चाहिए तो इनमें फाम को अप्लाई कर सकते हैं और यह दिशिटेट की है तो आपको एक्स्टा वेट के रूप में दिया जाएगा मार्किंग इनके लावा पीजिटी इस्ट्री की तो हिस्ट्री की सब्जेक्ट आ जाएगी 35,500 35,000 लेके 1,50,000 तक इनको सैली प्रोवाइट कराया जाएगी और इनके पास मास्टर डिग्री कंपूटर साइंस की कंप्लीट हो या फिर वी किये हूँ वी टिक किये हूँ इनके लाव बात करें जो नेक्स्ट वेकेंशी है और टीजिटी से जुड़ी है इस्पेसल इसकेटर की जिसके लिए 33,000 परमान सैली प्रोवाइट कराया जाएगी और इनके लाव बात करें आपके पास देख लें जो प्याटी पोस्ट कोर्ट के लिए वेकेंशी जारी की गई है और रिगुलर बेसेस हैं अठाइस जार पांशो से लेके आठ पचास सैंतिह जार यहीं कि 48,000 तक इनको परमान सैली प्रोवाइट कराया जाएगी जो क्वालिफ केसन चाहिए बैसलर डिगरी एनि अन्बसिटी से 50% अंगों के साथ इनके लाव है आपके पास बैसलर इन इसकेसन डिगरी होनी चाहि करते हैं नेक्स जो वैकेंसी है दोस्तों एन्टीटी की है 18,000 लेके 30,000 पनवान इनको सैली प्रोवाइट कराई जाएगी इनके लाव बात करें एकाउंट असिस्टेंट वैकेंसी भी जारी की गई है लैव अटेंडेंट के लिए भी जारी की गई या पेस्केल जरू चिक करेंगे यह कहां से कैसे कितनी पदों पर अकब तक फार्म को अप्लाई कर सकते हैं तो सबसे पहले यहां पर दोस्तों देखने जो फार्म का है वैकेंसी जो नोटिप के संजारी किया था 14 जन्वरी 24 को लास्ट रेट समिशन देखने 31 जन्वरी एंड रिटें जो यहां पर तो जो वैकेंसी जिलीज की गई है वह एरफोस इस्कूल जोत्पुर की तरफ से जारी किया गया है तो यहां पर वैकेंसी नोटिप के संज देख लें अंतिंतिती देख लिए 31 जन्वरी तक फार्म को अप्लाई आप कर सकते हैं